बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस करेंगे Vector and Tensor Analysis. उसका लेक्चर हमारे पास 19 है। हमारे चैनल का नाम Asif Mahmood AP Mathematics है। यहाँ पे FSc, BS, BSc, MSc Mathematics को डिस्कस किया जाता है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। आज हमारे पास वेरी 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 इंपॉर्टेंट, यानी जो Tensor का है उसका सबसे जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है Transformation Equation. कि Transformation Equation आप कैसे फाइंड आउट करते हैं। ये हमारे पास सिस्टम है, ओरिजिनल सिस्टम। हमारे पास x one, x two, x three. X one के corresponding unit vector E one, x two के ई टू, एक्स थ्री के ई थ्री। ये हमारे पास रोटेट होकर जो एक्स है वो एक्स वन डैश बन गया, जिसका corresponding E one dash unit vector है, और एक्स टू की रोटेशन में एक्स टू डैश डैश होगी, जिसको unit vector corresponding E two dash, और एक्स थ्री रोटेट होकर एक्स थ्री हमारे पास एक्स थ्री डैश है, जिसके कॉरस्पॉन्डिंग Unit Vector है ई थ्री डैश। ये हमारे पास पोजीशन vector है ओ पी, जो x one, x two, x three या P x one dash, x two dash, x three dash. इसका मतलब ओ पी या O P dash, O P बराबर O P dash unit vector. देखिए ओ पी और ओ पी डैश सेम, या लिख सकते हैं R is equal to R dash. आपने पढ़ा था कि आर आपके पास क्या था, x one E one, x two E two, x three E three. R dash x one dash E one dash, x two dash E two dash, x three dash E three dash, क्योंकि R is equal to R dash equal है x one E one, x two E two, x three E three is equal to x one dash E one dash, x two dash E two dash, x three dash E three dash. तो इसको हम लिख सकते हैं, देखो one one two two variation है, एक्स आई ई आई, इसको हम लिख सकते हैं same variation x J dash E J dash, I variation one two three, J variation one also one two three. देखिए मैंने लिखा हुआ x I E I, x dash E J dash. आप लेंगे dot product dot product with E J dash on both side. इधर भी मल्टीप्लाई करें, X I E I dot E J dash is equal to X J dash E J dash dot E J dash. आपने पढ़ा E J dash dot E J dash क्या होता है, वन। तो देखें नेक्स्ट टाइम में हमारे पास, देखें मैंने डॉट प्रोडक्ट क्या लिया ई डैश के, ये किसके बराबर आ गई, वन के। तो इसको आप इधर लिख लें, क्योंकि आपने पढ़ा हुआ था कि आपके पास एल आई जे बराबर डेफिनेशन पढ़ी थी आपने कोसाइन की, डायरेक्शन कोसाइन की, E I dash dot E J. तो मैंने कहा था आप इसको चेंज कर सकते हैं E J dot E I, क्योंकि हमारे पास E I dot E J बराबर होता है E J dot E I, क्योंकि डॉट प्रोडक्ट में यू डॉट वी बराबर वी डॉट यू। तो इसको मैंने लिख दिया डेफिनेशन के मुताबिक एल आई जे। इसको मैंने राइट लेफ्ट लेफ्ट पे, इसको मैंने क्या लिख लिया राइट पे, which is equation of transformation. देखें आपको ये सबको जाना होगा एक्स जे डैश। देखें अगर इधर डैश है तो इधर बेटा एक्स आएगा क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन है एल आई जे। देखें आई आई डमी इंडेक्स, यहाँ हमारे पास जो आई है ये डमी इंडेक्स है और जे हमारे पास क्या है, फ्री इंडेक्स। तो आंसर किस में आएगा, आप जैसे मर्जी लिख लें। अगर आप इसको लिखना चाहें, अगर एक्स लिखेंगे, एक्स जे लिखेंगे तो एल यहाँ पे डैश आ जाएगा आई जे डैश, तो ये आएगा एल आई जे। देखें आई आई डमी आंसर क्या आ गया जे में। तो बड़ा अब आप देखें आप पे डिपेंड करता है कि जो डमी इंडेक्स हैं वो बेशक आप के के लिख लें, वो बेशक आप एल डमी इंडेक्स बड़ा आप जो मर्जी लिख सकते हैं। L L dummy index answer क्या आ गया जे। ये हमारे पास क्या आ गई Transformation Equation. नेक्स्ट जो है हमारे पास, मैंने जे को वैल्यू क्या दी वन, जे की वैल्यू क्या आ गई यहाँ वन। आई को आप वेरी, आई को वेरी करेंगे वन टू थ्री, आई की वैल्यू वन पुट की, फिर आई की वैल्यू टू पुट करें टू टू, फिर आई की वैल्यू पुट करें थ्री थ्री, इस तरह। अब स्टेप नंबर इसी में, इसी में अब हम जे की वैल्यू क्या पुट करेंगे टू पुट करें यहाँ टू, देखें आई जे टू वन। अब वही आई की वैल्यू वन टू थ्री, पहले आई की वैल्यू वन वन पुट करें, फिर आई की वैल्यू टू टू, फिर आई की वैल्यू थ्री थ्री। अब जे की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे थ्री पुट करें L I three X I. उसी तरह अब आई की वैल्यू वन टू थ्री, आई की वैल्यू वन वन पुट करें, आई की वैल्यू टू टू पुट करें, आई की वैल्यू थ्री थ्री पुट करें। लिखें इसको मैट्रिक्स फॉर्म में। देखें जो पहली वैल्यू आई X one dash L one one X one L two one X two L three one X three, X two dash की value L one two X one L two two X two L three two X three.
X three dash की value L one three X one, L two three X two, L three three X three. लिखें इसको मैट्रिक्स फॉर्म में, देखें X one X two X three. देखें component L one one, L two one, L three one, L one two, L two two, L three two, L one three, L two three, L three three. Variable कौन सा? X one X two X three, X one X two X three. Next मैंने लिख दिया। अब वही इक्वेशन है जो वन है, वही इक्वेशन। अब हम लेंगे dot product with E I, क्योंकि पहले हमने आंसर निकाला था एक्स जे डैश का एक्स आई की फॉर्म में एल आई जे। अब हम निकालेंगे एक्स आई का आंसर जे की फॉर्म में X J dash I J, J J डमिनेंट आंसर क्या आ गया आई। ये करें dot product with E I, लें जी ई डॉट ई आई और E J dot E I. तो आपको पढ़ा हुआ है कि E I dot E I is equal to one, E J dash dot E I, तो क्या होता है एल आई जे, जिसमें आपने पढ़ा था डायरेक्शन कोसाइन की डेफिनेशन, जिसमें आपने लिखा था कि एल आई जे बराबर था cos X I dash X J, जिसको आपने पढ़ा लिखा था E I dash dot E J, वो डेफिनेशन मैंने अप्लाई की इसमें। तो अब आप देखें यहाँ पहले हम देखें यहाँ जे और जे डमी है, आई क्या है फ्री, आई की वैल्यू मैंने क्या पुट कर दी यहाँ वन। अब जे की वैल्यू जे वन टू थ्री, देखें जे की वैल्यू वन वन पुट की वन वन, फिर टू टू, फिर थ्री थ्री। अब फिर आई की वैल्यू टू पुट करेंगे, यहाँ पे आई की वैल्यू, आई की वैल्यू टू पुट करें तो हमारे पास यहाँ अगर मैं टू पुट करूँगा आई की वैल्यू तो X two is equal to L two J X J dash, तो जे की value one one two two three three, फिर आई की वैल्यू बेटा हम यहाँ पुट करेंगे three, X three is equal to L three J X J dash, फिर जे की वैल्यू वन टू थ्री पुट करेंगे, one one two two three three. लिखे मेरे बेटे X one X two X three, L one one L two one L one three, L two one L two two L two three, L three one L three two L three three. क्या आ गया X dash X two dash X three dash. अब हमारे पास transformation equation for a unit vector. देखिए बेटा हमने vector लिखा है A is equal to A dot E one into E one, A two dot E two is equal to E two, A dot E three into E three, जिसको बेटा मैं लिख सकता हूँ, अगर आप देखें ये one one two two three three, मैं इसको लिख सकता हूँ, ये बेटा ये ए है सर, ये वन वन एक सिंपल ए है, A dot E I into E I, I की वैल्यू पुट करें वन वन टू पुट करेंगे टू टू थ्री पुट करेंगे तो थ्री थ्री। अब मैंने ए की जगह पे वैल्यू पुट की, याद रखेंगे आप पुट ए की वैल्यू ई जे डैश, तो देखिए मैंने ई ए की जगह पे क्या पुट कर दिया, ई जे डैश। तो आपने पढ़ा हुआ है कि E J dash dot E I क्या लिखते हैं, एल जे आई, डैश वाले को पहले लिखते हैं और ई वाले को बाद में। क्या है डायरेक्शन कोसाइन जो मैंने आपको डेफिनेशन बताई थी। तो अब आप यहाँ आई हमारे पास आई आई डमी इंडेक्स, आई यहाँ डमी इंडिसेस है और जे यहाँ क्या है, फ्री इंडेक्स है। तो जे की वैल्यू मैंने क्या पुट कर दी, one, I one one I two two I three three, क्योंकि बेटा ये Unit Vector की फॉर्म में है, वो कंपोनेंट की फॉर्म में था। तो इसी तरह जे की वैल्यू यहाँ, जे की वैल्यू यहाँ टू पुट करेंगे तो L two I E two, फिर आई की वैल्यू, आई की वैल्यू सॉरी आई की वैल्यू पुट करेंगे वन टू थ्री, फिर जे की वैल्यू थ्री पुट करेंगे, आई की वेरिएशन लेंगे वन टू थ्री। देखिए उसी तरह जे की वेरिएशन टू, फिर आई, आई बड़ा लेंगे वन टू थ्री, देखिए आई पुट करें one one I two two I three three, फिर जे की वैल्यू यहाँ थ्री लेंगे, आई की value one one two two three three. तो नेक्स्ट हमारे पास मैंने vector को ले लिया ई डैश फॉर्म में, तो मैंने ए की वैल्यू क्या आप ले ली, ई जे। तो देखें हमारे पास अगर मैं उसी तरह जे की आप आई की वैल्यू वन लेंगे, जे की वैल्यू लेंगे वन टू थ्री, तो आपके पास ये क्या आ जाएंगे इक्वेशन। इसको आप मैट्रिक्स फॉर्म में भी लिख सकते थे, E one dash E two E three is equal to L one one L one two L one three L one two L two two L three two L one three L two three L three three into E one dash E two dash E three dash. अगर मैं इसको ट्रांसफॉर्मेशन, Transformation Equation की फॉर्म में बड़ा मैं लिखना चाहूँ, E I for example L I J E J dash, बेटा अगर इधर ई, अगर आपके पास इधर ई है तो इधर क्या आएगा, ई डैश। Transformation Equation है ना, इधर डैश है, इधर डैश है, इधर फिर डैश नहीं आएगा। देखें जे जे डमी डैश आंसर क्या आया, आई। अगर आप लिखेंगे ई जे डैश, इसको आप लिख सकते हो एल जे के ई के डैश, अब यहाँ डैश नहीं आएगा, सॉरी, अगर इधर डैश हो तो बड़े बड़े इधर लिखेंगे क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन ये होती है ना, इधर ई वन ई टू इधर इधर क्या है बेटा फिर डैश है। तो देखें जे के के डमी डैश आंसर क्या आ गया, जे। तो आप इसको आप जैसे आप इसको मर्ज ले सकते हैं, ऐसे भी ले सकते हैं। ई जे डैश को बेटा ट्रांसफॉर्मेशन में आप लिख सकते हैं जे R E R. देखें आर आर डमी आंसर क्या आ गया, जे। डमी इंडेक्स आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। ये वेरी वेरी Important lecture है, आप इसको अच्छे तरीके से तैयार करें। अगर इसमें कोई इशू हो तो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं।